गुद मॉर्निंग प्लास सेकेंड सब्जेक्ट है आपका मैथमेटिक्स और मैथमेटिक्स में अब तक हम सब्ट्रैक्शन अभी हम कर रहे हैं और इससे पहले हमने चाप्टर फॉर्स्ट हम कर चुके हैं नमबर प्रैक्टिज सेकेंड चाप्टर है आपका थृड़ी नमबर थर्ड है आपका एडिशन और फॉर्थ अभी हम कर रहे हैं सब्ट्रैक्शन तो इससे पहले कि आपको जैसे आपको मैसेज आ गया है कि आपने फॉर्म सेकीं अगस्ट तू सेवन अगस्त तक करेंगे दो तारिक से साथ तारिक तक आपने अपनी जो स्लेबर्स की कॉपीज रही है अपने अपने अपनी कॉपी चेक करवानी करने देनी है स्कूल में तिक आपको मैसेज आपको आ गया है इसके बाद है कि दो तारिक से साथ तारित है ठीक है इस बीच हम क्या करेंगे अपना रिविजन हम करेंगे क्योंकि लास्ट मन्थ में आपका क्या होगा एक प्लास टेस्ट होगा टैन मार्क्स का तो अभी हम क्या करेंगे वन वीक हम क्या करेंगे अपने रिविजिन करेंगे तो आपने भी क्या करना है रिविजिन अपना करना है ठीक है जो अब तक आपको करवाया है वो रिविजिन हम करेंगे तो subtraction में देखे अभी हमने इसमें last video में word problem भी इसमें हमने करी है ठीके और subtraction में backward counting यह हम कर रहे थे इसके बाद हमने two dozen numbers में भी क्या कर रहा है हमने backward जो हमारा subtraction है वो हमने किया है ठीके 3 dozen number में भी हम कर चुके हैं 3 dozen number में और यहाँ पर हमने last अपना page number है आपका 37 word problem यह भी हमने किया है ठीके तो यहाँ पर देखेंगे एक question हम 37 में ही कर लेते हैं अब देखें जैसे यहाँ पर second question जो second word problem मिली है आपको यह हम देख लेंगे क्या है आपका देखें A box had 28 eggs तो एक box पर में क्या है 28 क्या है eggs है अंडे है 14 वर ब्रोकन और जो 14 अंडे है वो क्या हो गए है उनमें से तूट गए है ठीके एक box में 28 अंडे है और 14 क्या हो गए है तूट गए है तो how many are unbroken eggs तो आपको बताना है कि जो बाकी जो बचे है जो तूटे नहीं है यानि कि जो unbroken है वो कितने उस box में रह गए है ठीक तो यहां पर आपको space मिला है देखें यहां पर हर question के बाद आपको space मिला है तो आप यहां पर कर सकते हैं तो हम क्या करेंगे 14 जो eggs हैं 1,2,3,4,5,6,7 and आपका 8 4 stick इसमें से हम क्या कर देंगे minus कर देंगे यानि कि हम क्या कर देंगे cut कर देंगे ठीक है 1,2,3,4 तो आपके पास remaining stick पर कितने बच गई 4,1,2,3 and आपका आपका कितना आगया आपका 4 ठीक है अब 2-1 है 2-1 simple है 2 आपने एक stick कट कर दी तो कितने बच गई आपके पास 1 तो जो अनप्रोकन एग्स है जो बचे वे जो अंडे है जो बिल्कुल सही है वो कितने है आपके 14 तो आंसर कितना आगया आपका अनप्रोकन एग्स आपके कितने आगए 14 एग्स और क्या है ये अनप्रोकन एग्स है जो कि बॉक्स में आपके बच गए ठीके ऐसे ही एक कुछन आपके बुक में किया है इन क्लास 69 इस्टुडेंट्स 32 आर बॉइस और हमें आपके बॉइस देखे एक क्लास में 69 इस्टुडेंट्स है और उसमें से जो बॉइस हैं जो लड़के हैं वो कितने 32 तो आपको नमबर ओफ गल्स आपको फाइंड आउट करना है ठीक है तो इसमें हम क्या करेंगे माइनस करेंगे 9 माइनस 2 कितना हो गया आपका 7 9 स्टिक हम देख लेंगे ड्रॉब करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 आपका 9 2 स्टिक हम ने कट कर लिए और कितनी बढ़ गया आपके पास 1 2 3 4 5 6 और आपका 7 फिर इसके बादे 6 माइनस 3 तो 6 स्टिक हम ड्रॉब कर लेंगे 1 2 3 4 5 5 और आपका 6 इसमें से हम क्या करेंगे 3 स्टिक हम कट कर लेते हैं 1 2 और 3 तो रिमेनिंग स्टिक कितनी बज़गे आपकी 3 तो आंसर कितना है आपका 37 तो यह आपने क्या करने है बुक में ही इनकी आप क्या करेंगे प्रैक्टिस करेंगे जब तक आप वन वीक आपको रिविजिन करना है तो जितना भी आप तक हमने इसमें चाप्टर्स अपने किये हैं नंबर प्रैक्टिस, थर्ड डिजिन नंबर, एडिशन सब्रैक्टिस जो हम कर रहे हैं तो इसी से आपने क्या करना है अपना प्रैक्टिस आपने करते रहना है जो जो मैं आपको करवाओंगी उसी की एकॉर्डिंगली आप क्या करते रहेंगे अपनी रिविजिन आप करते रहेंगे तो आज आपने subtraction की question करने है जो word problem आपकी book में है page 37 यहाँ पर देखे page 37 में जो यह है two questions हमने भी देखे इसमें बागी question आप देखेंगे और इन्हें यहाँ पर space मिला है आपको book में तो यहीं पर आप question को क्या करेंगे solve up करेंगे so thank you class